आईए अब हम समझते हैं कि Beijing Consensus क्या था Beijing Consensus को Chinese Economic Model के नाम से भी जाना जाता है चाइना के फाउंडर Mao Zedong की डेथ के बाद Deng Xiaoping ने इस Model की शुरुवात 1976 में की थी इस Model को Beijing Consensus का नाम दिया जोश्वा कूपर रामो ने 2004 में Beijing Consensus को Washington Consensus के बिकल्प के रूप में देखा जाने लगा क्योंकि Washington Consensus बुरी तरफ फेल हो गया था 2008 में आये Great Depression के बाद Chinese Economic Model दुनिया में तेजी से फाइला क्योंकि इस Model ने Washington Consensus के Liberal Market Model को चैलेंज किया था कई experts कहने लगे थे कि अब Market Model का The End हो चुका है और State-led Growth Model की शुरूआत हो चुकी है क्योंकि Washington Consensus में Market Economic Model को प्रोमोट करने की बात हुई थी मैंने इससे पहले वाले वीडियो में Washington Consensus को बहुत बढ़िया तरीके से बताया है यादि आपने यह वीडियो नहीं देखा है तो प्ले लिस्ट में जा करके देख ले लड़ खड़ाने लगा तो एक्सपर्स बोढ़ने लगे कि इस Economic Model पर Blindly विश्वास नहीं किया जा सकता है क्योंकि इस Model में State के रोल को emphasize किया गया था और Market के रोल को एगदम Neglect किया गया था इग्नॉर किया गया था आए अब हम समझते हैं कि Santiago Consensus क्या था Santiago Consensus को समझने से पहले हमें Sovereign Wealth Fund यानि SWF को समझना जरूरी है क्योंकि Santiago Consensus इसी पर बेस्ट है SWF यानि Sovereign Wealth Fund सरकार का एक Investment Fund होता है इस Fund के जरिए सरकार Stocks, Bonds, Real Estate, Precious Metals जैसे Real and Financial Assets में इन्वेस्ट करती है 2008 में SWF के Accountability और Governance Structure के प्रति Investors और Regulators की चिंताएं बढ़ने लगी थी इन ही चिंताओं को अड्रेस करने के लिए IMF और International Working Group of Sovereign Wealth Funds ने मिलकर 24 यानि 24 सांटियागो प्रिंसिपल्स बनाए बेजिंग कंसेंसस की तरह सांटियागो कंसेंसस में भी Market के अगेंस्ट Social Welfare पर ज्यादा फोकस डाला गया था I hope आप समझ गए होंगे कि बेजिंग कंसेंसस और सांटियागो कंसेंसस ये क्या है और क्यों important थे Thank you